आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल स्टलाजर में आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि बुद्ध जब सिंख राशी में गोचर करते हैं तो 12 राशियों के उपर क्या आसर हो सकता है एक अगस 2022 को बुद्ध ग्रह सिंख राशी में प्रवेश कर चुके हैं जो की इनकी मित्र राशी है यह यहाँ पर 20 अगस 2022 कर रहेंगे वेदिक जोतिश के अनुसार बुद्ध ग्रह, बुद्धी, ज्यान, त्वचा, उत्तरदिशा, स्वर्शक्ति, आदिस संबंदित है सिंख राशी में बुद्ध का गोचर सभी के लिए बहुत फायदेबंद होता है क्योंके सिंख राशी में बुद्ध सकाराथमक होते हैं तो आईए अब जानते हैं कि 12 राशियों पर बुद्ध के सिंग राशी में गोचर क्या बदलाव लाने वाला है मेश राशी सिंग राशी में बुद्ध के गोचर से मेश राशी के जातक रिष्टों व्यापार को मजबूत करने में सफल रहेंगे शेयर बजार या सक्टा बजार में काम करने वालों को भुनाफा बढ़ाने का मोखा मिलेगा मेश राशी के जातक अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम बिता पाएंगे जो लोग प्रेमी की तलाश में हैं उन्हें सफलता मिल सकती है मेश राशी के छात्रों के लिए भी समय काफी अच्छा रहने वाला है व्रिशव राशी सिंग राशी में बुद्ध के गोचर के कारण व्रिशव राशी के लोग नया वाहन खरीदने की योजना बना सकते हैं परिवार के सदस्वों के साथ अच्छा समय बिता सकते हैं कमाई के स्रोत खुलेंगे आपके जिससे आर्थी किस्तिती मजबूत होगी संतान पक्ष से शुब समाचार आपको मिल सकता है अगर आप विद्याती हैं तो अभी समय काफी अच्छा बितेगा आपका सिंग राशी में बुद्ध के इस गोचर से नोकरी पेशा और व्यवसाई दोनों को करियर में लाब मिलेगा मिथुन राशी सिंग राशी में बुद्ध के गोचर से मिथुन राशी के जातकों को भाई बहनों से लाब मिल सकता है आपके रुके हुए काम उनके सहयोग से पूरे होंगे आपकी जोखिम लेने की शमता बढ़ जाएगी जिसके कारण आप जीवन में और आगे बढ़ पाएंगे प्रेमियों के लिए समय काफी अच्छा रहेगा इसलिए खुल के जीवन का आनन लेना चाहिए करक राशी, सिंग राशी में बुद्ध के गोचर से करक राशी के जातक जीवन के लिए अच्छन ने लेने सक्षम हो सकते हैं वेवसाईयों और व्यापारियों को लाब मिलेगा अगर आप लंबे समय से किसी स्वास्त संबंधी समस्या से गुजर रहे हैं तो आप आपको राहत मिलेगी करक राशी के प्रेमियों को रिष्टों में उतार चड़ाओ का सामना करना पड़ सकता है सिंग राशी सिंग राशी में बुद्ध के गोचर के कारण सिंग राशी के लोग अधीक रचनात्मक होंगे और जीवन से आपको अपक्षाएं बढ़ जाएंगी आपको सावधान रहना होगा अन्यता आती आत्म विश्वास के कारण आपको जीवन में हानी का सामना करना पड़ सकता है अगर आप शेर बजार या सक्टा बजार में काम करते हैं तो अभी आपको अच्छा लाप मिल सकेगा लेकिन सलह जरूर ले निर्णे लेने में जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें कन्या राशी सिंग राशी में बुद के गोचर के कारण कन्या राशी के लोग दोस्तों परिवार और रिष्टेदारों के साथ मनोरजन में अधिक खर्च कर सकते हैं अल्पकाली की निवेश की संभावनाएं भी बनेंगी लेकिन आपको अपने स्वास्थे के लिए विशेश सावधानी बरतना होगी अचानक यात्रा संभव है खर्च करने के लिए आती उत्साहित ना हो अन्यता आपको बाद में पच्चताना पड़ सकता है तूला राशी सिंग राशी में गुद्ध के गोचर से तूला राशी के जातक अधुरी मनोकामनाओं का पूरी कर पाएंगे आए के स्रोत खुलेंगे रुके हुए कारे भाईयों और उच अधिकारियों के सहयोग से पूरे होनी के संभावनाएं बढ़ जाएंगे अगर आप शेर बजार या सिट्टा बजार में काम कर रहे हैं तो आपको भारी पुनाफ़ा हो सकता है तुला राशी के प्रेमी भी पार्टनर के साथ खुशी के पल बिता पाएंगे वरश्चिक राशी सिंग राशीं बुद्ध के गोचर के कारे वरश्चिक राशी वालों को नोकरी में पदोन नती मिल सकती है व्यवसाई अपने व्यवसाई को आगे बढ़ाने में सफल होंगे जिम्मेदारियां और अधिकार बढ़ेंगे जिससे अभी आप काफी व्यस्ट रहेंगे वरश्चिक राशी के प्रेमियों के लिए अच्छा समय रहेगा छात्रों को भी अब अच्छा लाब मिलेगा धनूराशी सिंग राशियों बुद्ध के गोचर के कारें धनूराशी के लोगों को भाके का साथ मिलेगा और इसलिए आपके रुकेवे कारें पूरे होंगे आप सामाजी को धार्मिक कारियों में समय दे सकते हैं माता-पिता की और से लाब मिलने का अच्छा मौका आपको मिलेगा मकर राशी सिंग राशी में बुद्ध के गोचर से मकर राशी के जातकों को जीवन में अचानक बड़े बदलाओ आ सकते हैं कुछ सकारात्मक होंगे तो कुछ नकारात्मक इसलिए किसी भी तरह के बदलाओ के लिए आपको तयार रहना होगा जो लोग शोद कारे में लगे हुए हैं उन्हें अच्छा लाब मिल सकता है अगर आप विदेश जानी की योजना बना रहे हैं लंदे समय से तो आपके रास्ते खुलेंगे स्वास्ते का विशेश ध्यान आपको रखना पड़ेगा कुंप राशी सिंग राशी में गुद के गोचर से कुंप राशी के जादक अपने नेटवर्क का विस्तार करने में सक्षम होंगे जिससे व्यापार बढ़ाने में आपको मदद मिलेगी जो लोग शादी के लिए साथी की तलाश कर रहे हैं उन्हें सफलता मिल सकती है प्रापर्टी में निवेश आप कर सकते हैं प्रेमियों के लिए समय अच्छा है इसलिए आनंद लें जो लोग शेयर ट्रेडिंग में हैं उन्हें विद्वानों से सुझाओ लेकर सफलता मिलने के योग अच्छे बनते हैं मीन राशी सिंग राशी में बुद्ध के गोचर से मीन राशी के जातक अपने नुकसान की भरपाई कर पाएंगे रुकाधन आपको वापस मिल सकता है यदि आप किसी कानुनी समस्या का सामना कर रहे हैं तो अब आपको राहत मिलेगी अगर आप लंबाय समस्या स्वास्त संबंदी समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो अब आपको राहत मिलेगी तो इस प्रकार हमने देखा कि कैसे सिंग राशिन भुद्ध का गोचर बारा राशियों के जीवन को बदल सकता है इसकी पूरी डिटेल अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है आप पढ़ सकते हैं इस चैनल में अगर आप नहे हों तो सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें ताकि आपको आने वाले वीडियो तुरंट राप्त हो सकें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ओम नमस्षिवाए